दोस्तों, अगर आपको भी pm kisan sammannidhi yojana के पैसे का इंतज़ार है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना होगा। वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको एक ब्राउजर ओपन कर लेना होगा। जैसे आप ब्राउजर ओपन करिएगा तो यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे लिखना होगा pm kisan. आपको pm kisan लिख के सर्च कर देना होगा। जैसे आप pm kisan लिख के सर्च करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको pmkisan dot G O V dot in पहले वाले लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस लिंक पे क्लिक करिएगा तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, आप वहाँ से भी क्लिक करके डायरेक्ट इस पेज पे आ जाएंगे। अब यहाँ आने के बाद आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है, इस पेज को पूरी तरीके से लोड हो जाने देना है, क्योंकि अभी पेज थोड़ा स्लो का वर्क कर रहा है, तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। जैसे आप लोड हो जाने दे, हो जाने दीजिएगा, उसके बाद आपको देखने को मिलेगा कुछ ऐसा इंटरफेस और आपको नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे नीचे स्क्रॉल करिएगा तो अभी आप देख सकते हैं अभी पूरी तरीके से अभी लोड नहीं हुआ है, तो थोड़ा वर्क धीरे कर रहा है, स्लो वर्क कर रहा है, तो आपको नीचे आना है। नीचे यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे फार्मर कॉर्नर्स का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। थोड़ा सा वेट कर लेना है क्योंकि अभी देख सकते हैं नीचे भी लोडिंग ले रहा है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है फार्मर कॉर्नर। तो यहाँ पे आपको इस ऑप्शन में कई सारे सर्विसेज देखने को मिल जाती हैं, जैसे ई के वाई सी और काफ़ी सारे सर्विसेज हैं आपको यहाँ से पहले अभी भी आप कर सकते हैं, और बेनिफिशरी स्टेटस और बेनिफिशरी लिस्ट, यहाँ पे ऐसी सारी सर्विसेज देखने को मिल जाती हैं। लेकिन आज हम जो बात करने वाले वो नई सर्विस है, अभी नई सर्विस एक्टिवेट हुई तो आपको ऊपर स्क्रॉल करना है, ऊपर चले जाना है। जैसे आप ऊपर जाइएगा तो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है यहाँ पे पेमेंट सक्सेस का एक ऑप्शन देख सकते हैं यहाँ पे, और उसके नीचे आपको देखने को मिल जाएगा फाइनेंशियल ईयर, जैसा कि आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर पीरियड और यहाँ पे डैशबोर्ड। तो सबसे पहले आपको फाइनेंशियल ईयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसा आप उस पर क्लिक करिएगा तो यहाँ पे आपको फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे अभी 23 चल रहा है तो 2022-23 सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा विलेज डैशबोर्ड, जैसा कि आप देख सकते हैं विलेज डैशबोर्ड और यहाँ पंचायत डैशबोर्ड। अब उसके बाद आपको नीचे देखने को मिलेगा सेलेक्ट स्टेट, इसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, इसके बाद आपको सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, इसके बाद अपने विलेज का नाम सेलेक्ट कर लेना है, इसके बाद आपको सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इतना करिएगा, चलिए हम पहले इतना फिल कर लेते हैं। इतना फिल करने के बाद आपको सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक करिएगा तो आपके सामने को फिर से कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। और अब इस बार आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना रहेगा। नीचे स्क्रॉल करिएगा तो देख सकते हैं आपको ऐसी काफ़ी सारी सर्विसेज देखने को मिल जाती हैं, जैसे यहाँ पे service summary, payment status, Aadhaar authentication status, online registration status, आपको इतनी सारी सर्विसेज यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं पेमेंट स्टेटस की।
जैसा कि आज हम बात करने वाले पेमेंट स्टेटस की, लेकिन उसके पहले हम आपको कुछ और सर्विसेज और भी थोड़ा और जानकारी के बता देते हैं। जैसे कि आप नीचे देखिएगा, नीचे आप जाइएगा तो यहाँ पर काफ़ी सारे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और एक ऑप्शन है आधार ऑथेंटिकेशन और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टेटस। आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं इस वीडियो में। अगर आपका पैसा नहीं आ रहा है तो आपको क्या चेक करना है, और पेमेंट आ गया है तो अच्छी बात है। जैसे कि आप देख सकते हैं, पहले सबसे पहले आपको पेमेंट स्टेटस वाले पर क्लिक कर देना है। जैसा आप इस पर क्लिक करिएगा तो आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना रहेगा। नीचे जैसे ही स्क्रॉल करिएगा तो आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन एक पेमेंट स्टेटस, पेमेंट स्टेटस देखने को मिलेगा। और उसके नीचे आपको सेलेक्ट फाइनेंशियल ईयर, आपको फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप उस पर क्लिक करिएगा तो दो हज़ार बाईस तेईस सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद एज ऑन बारह एक दो हज़ार तेईस आपको डेट देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलता है पेमेंट स्टेटस में जो जिन बेनिफिशियरी का स्टेटस सक्सेस हो चुका है, जिनका प्रोसेसिंग में हो गया है पैसा, उनका beneficiary name, father name, village name और इंस्टॉलमेंट प्रोसेस, और यहाँ पे आपका जितना पैसा पेमेंट आया हुआ है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। दो हज़ार बाईस और तेईस फाइनेंशियल ईयर में जो भी पेमेंट आया हुआ है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इस तरीके से आप अपना पेमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं। इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना रहेगा, काफ़ी सारे यहाँ पे नाम देखने को मिल जाता है। आप अपना नाम इस लिस्ट में चेक कर लीजिएगा। अगर इस लिस्ट में नाम नहीं है तो आपको क्या करना है वो भी स्टेप आपको बताने वाले हैं, इसलिए वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना होगा। यहाँ पे पहले आपको नाम चेक कर लेना, अगर यहाँ पे नाम है तो बहुत अच्छी बात है, आपका पेमेंट आ जाएगा। यहाँ पे अगर नहीं है उसमें तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है यहाँ पे आधार ऑथेंटिकेशन। पहले आपको उसमें नाम से चेक कर लेना है। अगर इसमें नहीं मिलता है तो आपको आधार ऑथेंटिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे दूसरे नंबर, तीसरे नंबर पे आपको देखने को मिलेगा summary payment status Aadhaar authentication status. आपको आधार ऑथेंटिकेशन स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना और थोड़ा सा वेट करना रहेगा। जैसे थोड़ा सा वेट करिएगा तो आपके सामने फिर कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, लोडिंग ले लेते हो जाने दीजिएगा। इसके बाद आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे आधार ऑथेंटिकेशन स्टेटस। इसके बाद आपको यहाँ पे टोटल आपको ऐसे सर्विसेज देखने को मिलेगा, total sent authentication, successful, failed, ये जो भी है इनएलिजिबल जो भी है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन आपको नीचे चले जाना है, यहाँ आपको देखने को मिलता है टोटल सेंट फॉर ऑथेंटिकेशन, कितना भेजा गया था और केवाईसी के लिए, वो आप यहाँ पे देख लीजिएगा। आपके यहाँ फादर का नाम आ जाएगा, फादर का नाम, आपका नाम आ जाएगा, फादर देख सकते हैं, फार्मर नेम, फादर नेम और पाँच दो दो हज़ार तेईस का डेट दिया हुआ है। ये पाँच दो हज़ार, पाँच दो दो हज़ार तेईस का ऑप्शन है। इसके बाद आपको नीचे चले आना है, देख सकते हैं छः सौ छाछठ है और जो सक्सेसफुली ऑथेंटिकेशन हो चुका है यहाँ पे आपको वो भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप इसमें आप नाम देख लीजिएगा कि आपका सक्सेसफुल हुआ है या नहीं हुआ है। इसके बाद आपको पहले ऊपर वाले में देख लेना है कि आपका नाम भेजा गया था कि नहीं भेजा गया था। इसके बाद आपको नीचे वाले में देखना है कि आपका सक्सेस हुआ है या नहीं हुआ है। अगर नहीं, दोनों में लिस्ट में नाम नहीं, सक्सेस वाले में आपका लिस्ट में नाम नहीं है तो आपको नीचे वाले ऑप्शन में देखना है। नीचे भी एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पे ऑथेंटिकेशन फेल्ड, कुछ लोग का इसमें भी नाम है, मान लीजिए आपका नाम अगर इसमें होगा तो आपको पैसा तो नहीं आएगा, तो फिर से आपको ऑथेंटिकेशन करवाना पड़ेगा। इसके बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं सस्पेंड बाई UID और ऑथेंटिकेशन अंडर प्रोसेस और टोटल इलिजिबल। अगर आप इलिजिबल हो गए तो आपको नीचे देखने को मिल जाएगा। इस तरीके से आप पूरा स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका अभी क्या हुआ है। जब पैसा आ रहा था, ये उन लोग के लिए है जिनका पैसा आ रहा था, ये उन लोग को चेक करना है। और जो अभी नया रजिस्ट्रेशन करवाएं उनको क्या करना है, उनका भी पूरा प्रोसेस बताने वाले हैं, इसलिए वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना होगा। जो अंडर प्रोसेस है आपको यहाँ पे देख लेना है, उनको क्या करना है, उनको तहसील चले जाना है और अपना री के वाई सी करवा लेना है। अब जिन नए रजिस्ट्रेशन किए हुए तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टेटस पे आपको क्लिक कर देना है। जो नए यूजर हैं, जो अभी नए रजिस्ट्रेशन करवाए हुए हैं, उनको इस पर क्लिक करके थोड़ा सा वेट करना है। जैसे वेट करिएगा तो आपके सामने फिर से कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको देखने को मिलेगा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टेटस। अब यहाँ पर देख सकते हैं टोटल रजिस्ट्रेशन रिसीव्ड 69, एक्सेप्ट 18, रिजेक्ट 16, पेंडिंग 35। ये आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर आपको फिर से नीचे चले जाना। यहाँ पे देख सकते हैं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन रिसीव्ड, जितना रिसीव्ड हुआ है। अब आपका नाम इसमें है अगर, तो आप यहाँ पे पहले चेक कर लीजिएगा कि आपका नाम है कि नहीं है। इसके बाद आपको नीचे जाना, नीचे जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एक्सेप्टेड। अगर आपका एक्सेप्ट हो चुका है तो आपको इस लिस्ट में आपका नाम मिल जाएगा, तो बहुत अच्छी बात है, आपका एक्सेप्ट हो चुका है, आपको कुछ नहीं करना है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन रिजेक्टेड, अगर आपका रिजेक्ट हो गया है तो आपको इस लिस्ट में आपका नाम मिलेगा, तो आपको आपको रिजेक्ट हो गया तो आपको फिर से कर करवाना पड़ेगा, सी एस सी सेंटर जाके फिर से अप्लाई करवाना पड़ेगा। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पेंडिंग, अगर आपका पेंडिंग है तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, तो आपको अपने तहसील चले जाना है, पूरा डॉक्यूमेंट लेके आपको वहाँ से वेरीफाई करवा लेना है। इस तरीके से आप अपना पूरा डिटेल चेक कर सकते हैं, आपका पेमेंट आया है कि नहीं आया, और नहीं आया तो क्यों नहीं आया, पूरा डिटेल यहाँ से आपको पता चल जाएगा। और इस तरीके से आप पूरी जानकारी ले सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आ गई तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप।